आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है और बजट पेश होने वाला है और मेरे साथ मुख्यमंत्री पुष्कर धामी जी हैं, वो उन्हीं से खुद ही पूछते हैं कि क्या उनकी प्रायोरिटीज इस बजट में रही है, किस तरह का बजट उन्होंने केंद्रित किया है। कि धामी जी आपका स्वागत है और बहुत शुभकामनाएं। एक ये बजट एक अच्छा साबित होना चाहिए लोगों के लिए, रोजगार की दृष्टि से, विकास की दृष्टि से। क्या आपकी प्रायोरिटीज इसमें रही है, किस तरह का बजट आप लाने जा रहे हैं?
नहीं, आपका सबसे पहले तो धन्यवाद। और बजट सभी वर्गों के लिए समावेशी होगा और Uttarakhand के बारे में जो संकल्प है हमारा, नया संकल्प, नया संकल्प Uttarakhand का, उसको आगे बढ़ाने वाला है। उसमें रोजगार परक भी है, मातृशक्ति के लिए भी विशेष प्रावधान है। आने के बाद निश्चित रूप से हर वर्ग को उसका लाभ मिलेगा। विशेषकर रोजगार से और स्वरोजगार से हमारे जो स्टार्टअप हैं, ऐसे अनेकों समूह, उद्यान है, <clears throat> पर्यटन का क्षेत्र है, हर क्षेत्र में और रोजगार से संबंधित उसको।
Uttarakhand के लाखों लोग इस समय आपको सीधा प्रसारण देख रहे हैं। आप जो बता रहे हैं कि किस तरह का बजट आने वाला है, जो किसान, महिला, रोजगार, यूथ, क्या इन सबको मिलाकर के जो एक समावेशी बजट की आपने कल्पना की है और उसकी जो सर्वोच्च प्राथमिकताएं आपके दिमाग में रही होगी कि ये काम किया जाना है, वो क्या होंगी?
नहीं, देखिए, माननीय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने बाबा केदार की भूमि से कहा था कि 21वीं सदी का तीसरा दशक Uttarakhand का दशक होगा। हम उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं और जहां प्रति व्यक्ति आय दस प्रतिशत से ज़्यादा बढ़ी है, जीएसटी जो कलेक्शन है उसमें भी तैंतीस प्रतिशत का इजाफा हुआ है। और पाँच सालों में हमने जो लक्ष्य लिया है कि Uttarakhand की जो जीएसडीपी है वो दुगनी हो उस दिशा में, तो ये तभी संभव होगा जब हमारे हर वर्ग का उत्थान होगा। और रोज़गार, चूँकि सरकारी नौकरियां एक लिमिटेड हैं और उसमें जब तक हम स्वरोजगार को नहीं जोड़ेंगे, लोगों को अपने ऊपर आत्मनिर्भर नहीं बनाएंगे, तब तक चूँकि ये जो हमारा संकल्प है, संकल्प नए Uttarakhand का, वह तभी हमारा पूरा होगा जब सभी के लिए बजट में प्रावधान हो और वो हमने किया है।
आपने कहा सभी वर्गों का ध्यान रखेंगे, तो कल से देखा जा रहा है कि सदन में कांग्रेस ने पूरा विरोध कर रखा है। एक दिन के लिए पहली बार हुआ इसके अपने Uttarakhand के इतिहास में कि सभी विधायकों को एक दिन के सस्पेंड कर दिया गया। आज भी नॉन कोऑपरेशन जैसा है, तो आज बजट भी पेश होने जा रहा है, तो आपकी विपक्ष से कोई बातचीत हुई है कि भाई सामूहिक तौर पर इसको देखते हैं कि जनहित का मामला, प्रदेश हित का मामला है?
नहीं, देखिए, सदन चूँकि लंबे समय से लोगों की मांग रही है कि विधानसभा का सत्र जो है गैरसैंण में ठीक प्रकार से चलना चाहिए, उसमें परस्पर मुद्दों पर, परस्पर Uttarakhand के विकास पर चर्चा होनी चाहिए कि Uttarakhand कैसे आगे बढ़ेगा, जो समस्याएं हैं उनके समाधान के लिए इसी सदन से सारी समस्याओं का हल भी निकलता है और वो मिलजुल कर ही निकलता है। तो मैं समझता हूँ कि कांग्रेस के लोग हों या अन्य दलों के लोग हों, सभी को इसमें आगे आना चाहिए और परस्पर संवाद, चूँकि मैं तो हमेशा संवाद पर विश्वास करता हूँ और हमने कल भी सभी से आह्वान किया था कि सारी चीज़ें छोड़कर सदन को चलाने में अपना योगदान दें।
अभी आप तो बहुत बढ़िया बजट लेकर आए, पिछले बार भी जब आपने बजट पेश किया था तो उसमें भी ये बात रखी गई थी कि विकास के लिए जो चीज़ हम ला रहे हैं उनको पूरे धरातल पर उतारना है। अभी फिलहाल देखने में आ रहा है आप तो बजट दे रहे हैं लेकिन बजट खर्च नहीं हो रहा है।
नहीं, आगे हमने ये इस सामान्य बजट के बाद एक तो राजस्व प्राप्ति और दूसरा जो बजट ठीक प्रकार से लगे, जो बात आप कह रहे हैं, उसके लिए भी हम लोग लगातार मॉनिटरिंग करेंगे और अप्रैल माह में जल्द ही मुख्य मुख्य सचिव इसकी पूरी मॉनिटरिंग करेंगे।
चलिए, बहुत धन्यवाद और बहुत शुभकामनाएं पुष्कर धामी जी। तो हमारे साथ मुख्यमंत्री थे, अभी आपने देखा होगा, उनको सुना होगा कि किस तरह का बजट वो लेकर के आ रहे हैं। वो रोजगार उन्मुखी होगा, विकासोन्मुखी होगा, किसानोन्मुखी होगा और डेवलपमेंट का किस तरह का कॉरिडोर एक यहाँ पर अभी स्थापित होने जा रहा है, इंडस्ट्री के लिए कैसे फ़ायदेमंद हो सकता है, वो तमाम तरह की सारी चीज़ें उसमें होंगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।